Hello everyone, मैं हूं ममता और स्वागत है आपका Kalakari Hub में।
आज के लड्डू बनाने के लिए हमने यहाँ गेहूं का आटा लिया है फ्रेंड्स, और ये वज़न में देखें तो लगभग 500 ग्राम गेहूं का आटा है। और ये लिया है गोंद, ये आधा कप लिया है हमने। और गोंद के हमारे शरीर के लिए अनगिनत फ़ायदे हैं, हमारे कमर दर्द, जोड़ों का दर्द या कैसी भी कमजोरी हो एकदम दूर भाग जाती है, बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। और ये लिया है हमने देसी घी, ये हाफ बाउल देसी घी है, लगभग आधा कप ही समझ सकते हैं। और ये लिए हैं मखाने आधा कप, इसको हम लोटस सीड भी बोलते हैं। वन फोर्थ कप हमने बादाम लिए हैं, वन फोर्थ कप हमने काजू लिए हैं और दो बड़ा चम्मच हमने पम्पकिन सीड्स लिए हैं। और ये ली है खसखस, दो बड़े चम्मच ली है ये, इसको पॉपी सीड्स भी बोलते हैं। ये बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होती है, सर दर्द, माइग्रेन वगैरह से हमें बचा के रखती है। और ये ड्राई कोकोनट लिया है, आधा कटोरी लिया है ये, और उसी कटोरी से हमने ये जैगरी को भी नापा है, गुड़ लिया है। ये नॉर्मल गुड़ है जो हम हमेशा यूज़ करते हैं, इसको मैंने छोटे-छोटे टुकड़ों में कट कर लिया है, तो आधा कटोरी गुड़ है ये। तो चलिए चलते हैं अभी नेक्स्ट स्टेप की तरफ। और कढ़ाई ली है, कढ़ाई में हमने डाला है जो हमने घी लिया था ना, उसमें से ही तीन बड़ा चम्मच घी, तो वो आधा कटोरी जो घी है वही यूज़ करना है हमें। जब घी अच्छे से गर्म हो जाएगा तो हमें अपने गोंद को ना इसमें फ्राई कर लेना है। गोंद को फ्राई करते हुए आप गैस का फ्लेम मीडियम रखें और इसको अच्छे से फ्राई करें, अंदर से कच्चा नहीं रहना चाहिए, इसलिए ही मैं बोल रही हूँ गैस का फ्लेम तेज़ मत करना, मीडियम रखना, ज़्यादा लगे तो लो कर लेना। और अच्छे से ये फ्राई होना चाहिए, फूलना चाहिए। देखिए कितना छोटा-छोटा था और कितना अच्छे से ये फूल गया है। बस इसी तरीके से हमें अपने गोंद को अच्छे से फ्राई करना है, इसको ये फूलना चाहिए अंदर तक। तो बहुत बढ़िया से ये फूल गया है। देखिए ऐसा ही आप भी फ्राई कर ले अच्छे से, थोड़ा-थोड़ा करके, एक साथ बिल्कुल भी ना डालें, इस बात का ज़रूर ध्यान रखें। तो हमारा जो बाकी का गोंद बचा है उसको भी हम थोड़ा-थोड़ा करके इसी तरीके से फ्राई कर लेंगे। फ्रेंड्स इस रेसिपी में ज़रूर ध्यान दें आप इस बात को कि गोंद को अच्छे से फ्राई करें, अच्छे से फूलना चाहिए, वरना लड्डुओं का टेस्ट बिल्कुल ख़राब हो जाएगा, दांतों में ये चिपकने लग जाएगा। तो चलिए इस तरीके से हमने तीन बार में इस गोंद को फ्राई कर लिया थोड़ा-थोड़ा करके। और अभी हम क्या करेंगे, इस गोंद को ना जैसे गरम-गरम है ना, उसको तुरंत ही ऐसे कटोरी ले लें, गिलास ले लें कुछ, और उससे इस तरीके से ना प्रेस कर देंगे। मिक्सी में ना नहीं चलाना है, बिल्कुल ध्यान रखें, वरना चूरा हो जाएगा, बिल्कुल स्वाद नहीं आएगा। थोड़ा सा क्रश करना है, ऐसे क्रश कर लें आप, ऐसे करके ऊपर से प्रेस करते हुए, तो बढ़िया से ये क्रश हो जाएगा। ये देखिए गरम-गरम को ही क्रश कर लेंगे ना तो बहुत अच्छा इजीली हो जाता है, फटाफट से वो क्रश हो गया है। अभी हम जो जितना घी था उसी में काजू को फ्राई कर लेंगे, बादाम को भी फ्राई कर लेंगे और इनको ना हमें लो फ्लेम पे फ्राई करना है, इस बात का ज़रूर ध्यान रखें। ड्राई फ्रूट्स को हमेशा लो फ्लेम पे आप फ्राई करें किसी भी रेसिपी में। तो हल्का सा इनको फ्राई कर लेंगे, बहुत ज़्यादा कलर नहीं आना चाहिए इस पर, हल्का हल्का खुशबू आ जाएगी जब ये थोड़ा थोड़ा फ्राई होने लगेंगे। बस कुछ सेकंड ही लगते हैं इनको फ्राई होने में, लगभग एक मिनट ही लगेगा। गैस का फ्लेम लो रखें, ज़रूर ध्यान रखें। तो हमने अपने ड्राई फ्रूट्स को भी अच्छे से फ्राई कर लिया है, ये देखिए इस तरीके से। देखिए उसी घी में अभी हम काम कर रहे हैं और जो थोड़ा सा घी बचा था ना उसी में हमने अपने मखानों को भी फ्राई कर लिया। इनको भी लो फ्लेम पे ही आपको फ्राई करना ज़रूर ध्यान रखें। और देखिए मखानों के साथ तो घी पूरा गायब ही हो गया, इसलिए हमने लास्ट में किया है, तो इस बात का ध्यान रखें। पहले ड्राई फ्रूट्स करें, तो एकदम स्टार्टिंग में ही आप मखाने फ्राई ना करें, लास्ट में आप ये करें। अभी हमारी एक दो चीज़ और बची हैं, उनको भी करना। उनके लिए हमने एक चम्मच घी और लिया है, एक बड़ा चम्मच, और उसमें हमने अपनी खसखस को डाला है। गैस का फ्लेम लो रखें, ज़रूर ध्यान रखें, ज़रूर ध्यान रखें। बढ़िया से इसको फ्राई कर लिया है, बस कुछ सेकंड लगेंगे तभी हमने डाल दिया है अपना नारियल, जो सूखा नारियल था, एकदम साथ साथ ही डाल दे, कुछ सेकंड के साथ ही। और बस इनको भी अच्छे से भून लेंगे
और फटाफट से गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और तुरंत इसको निकाल लेंगे कढ़ाई से। अभी चलते हैं नेक्स्ट स्टेप की तरफ। अभी उसी कढ़ाई में हमने लिया है आधा चम्मच घी और, और घी को थोड़ा सा मेल्ट होने देंगे। अब हम इसमें डाला है दो बड़ा चम्मच बेसन। ये बहुत ज़रूरी है इस रेसिपी के लिए, इससे ना इन लड्डुओं का स्वाद एकदम बढ़ जाएगा। तो हमें उस थोड़े से घी में ही बेसन को हल्का सा रोस्ट करना है। एक बार थोड़ा सा चिपकेगा फिर अपने आप ही ठीक हो जाएगा। और फिर हमने डाल दिया है इसमें आटा, और आटे को हमें भूनना है। आटे को तो हमें ड्राई रोस्ट ही करना है। लो फ्लेम पे आटे को भूनें। आटे को भूनते हुए आप थोड़ा सा गैस का फ्लेम बीच बीच में मीडियम कर सकते हैं, हाई बिल्कुल नहीं करें और लगातार चलाते हुए भूनें, वरना आटा कढ़ाई में नीचे लगने लग जाता है बहुत ही जल्दी। तो बेसन को आप पहले ही भून लें थोड़े से घी में और फिर आटे को भूनें। फ्रेंड्स, बेसन ज़रूर डालें इन लड्डुओं में, इससे ना इनका टेस्ट अलग ही हो जाएगा। आप एक बार ज़रूर ट्राई करके देखना। तो हमें आटे को भूनना है, अच्छा सा ब्राउन कलर कर लेना है, मतलब पूरा आटा अच्छे से ब्राउन होना चाहिए, ये नहीं कि वो लग जाए। तो अच्छे से एक सार पूरा आटा भुनना चाहिए। तो ये देखिए इस तरीके से हमने आटे को भून लिया है, कैसा कलर हो गया ना, कलर चेंज हो गया है, हल्का हल्का ब्राउन कलर आने लग जाएगा, तभी हम इसको गैस के फ्लेम से उतार के और एक पर बड़े बर्तन में निकाल लेंगे। अभी हमने ये ग्राइंडिंग जार लिया है और इसमें अपने मखानों को हम दरदरा सा पीस लेंगे, मतलब ठीक ठाक ही पीस लेंगे, बहुत ज़्यादा ऐसे पाउडर नहीं बनाना है। और उसी आटे में इस मखाने को पीस के निकाल लेंगे। अभी हमें थोड़ा-थोड़ा करके बादाम, काजू और पंपकिन सीड्स वगैरह सबको ना पीस लेना है अच्छे से। अच्छा हाँ, आपको ना इनको पल्स पे पीस, पीसना है, सो लगातार चलाते हुए नहीं पीसना, वरना इनका बहुत ज़्यादा ऐसे ऑयल निकलने लग जाएगा। दरदरा दरदरा सा पीस लें, बहुत ज़्यादा मोटा भी नहीं हो, थोड़ा सा दरदरा सा पाउडर होना चाहिए। तो सारे मिक्सचर को हम एक साथ मिक्स कर लेंगे इसी तरह पीसते पीसते।
और आटे वाले बर्तन में मिक्स कर लेंगे। जैसे ये मैंने परात ली है, एक बहुत बड़ा सा बर्तन है, और अब सारी चीज़ों को पीस लिया है अच्छे से, इसको मिक्स कर दिया आटे के साथ। तो ये हमारा मिक्सचर बन के रेडी है लड्डुओं का। तो चलिए अभी डालेंगे इसमें एक छोटा चम्मच जिंजर पाउडर और आधा छोटा चम्मच इलायची पाउडर। ज़रूर डालें, इनसे स्वाद भी बढ़ता है और ये सेहत के लिए भी बहुत अच्छी होती है। तो उनको हमने मिक्स कर दिया। अभी हमने एक फ्राई पैन लिया है, उसमें थोड़ा सा पानी डाला है और अपने गुड़ को डाल दिया है। पानी मतलब ये लगा लिए, एक बड़ा चम्मच लगा लिए, इतना ही पानी डाला है। और अब गुड़ को हम इसमें पिघला लेंगे। गैस का फ्लेम लो रखें, हमेशा याद रखें जब भी गुड़ की कोई रेसिपी बनाए गैस का फ्लेम लो रखना है। और थोड़ा सा जब पिघलेगा ना तभी हम इसमें डाल देंगे घी। जो हमारा बचा हुआ घी है ना, बस वही इसमें हमें डालना है। तो सारा घी हमारा यूज़ हो ही गया है। अच्छे से इसको मिक्स कर लें और गुड़ को फिर पिघलने दें। ये देखिए गुड़ अच्छे से पिघल गया है और इसमें बबल्स बनने लगे हैं। तो बस हमें इतना ही करना है, गर्म ही करना था, पिघलाना था गुड़ को, बहुत ज़्यादा इसकी चाशनी नहीं बनानी है। तो बस अच्छे से बबल आ रहे हैं। अब हम फटाफट से ये गुड़ अपने उस मिक्सचर में डाल देंगे। ये काम आपको बहुत जल्दी करना है फ्रेंड्स, बहुत जल्दी, और फटाफट से इस मिक्सचर में ना इस गुड़ को मिक्स करना है, वरना ये गुड़ ठंडा हो जाता है और आजकल तो सर्दियाँ हैं तो फिर ठंडा हो ही जाएगा। फटाफट से करें और जैसे ही थोड़ा थोड़ा चम्मच से मिक्स करेंगे, इतना थोड़ा हल्का हल्का सा ठंडा होने लगेगा, फिर हाथ से मिक्स करें और फिर फटाफट से लड्डू बना दें। इसका मिक्सचर लेके लड्डू अपने साइज़ के अनुसार बना लें, जैसा आपको चाहिए जिस साइज़ के लड्डू। ये देखिए बहुत ही आराम से जल्दी बन जाते हैं और बहुत सॉफ्ट बनते हैं फ्रेंड्स, और बहुत अलग ही टेस्ट आता है ये गुड़ से जब हम लड्डू बनाते हैं। तो चीनी भी हमने नहीं डाली है, ज़्यादा घी भी नहीं लिया है, कम घी में और बिना चीनी के इतने अच्छे लड्डू हमने बना के रेडी किए हैं। ये देखिए फटाफट से बन रहे हैं ना, बस ये काम आपको फटाफट से करना है। ये देखिए कितने टेस्टी लड्डू बने हैं और बहुत ही ज़्यादा हेल्दी। जो चीज़ें भी हमने इसमें यूज़ की है ना, उनके तो रिज़ल्ट अमेजिंग हैं, आप ज़रूर शामिल करें अपनी डाइट में। तो फ्रेंड्स बताना आपको आज की रेसिपी कैसी लगी, अगर अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करना। फिर मिलते हैं किसी नई रेसिपी में, तब तक के लिए बाय बाय।